Hello everyone, I am nitish garg and स्वागत है आप सभी का midpoint classes चैनल पर। और ये जो सीरीज़ चल रही थी हमारी history 6 क्लास की NCERT कंप्लीट समरी, उसका आज ये फोर्थ चैप्टर होगा। इससे पहले मैंने थ्री चैप्टर कवर कर लिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो अभी जाकर आप उनको वॉच कीजिए, बिकॉज जो हमारी स्टोरी चल रही है, एग्जैक्टली जो हमारी स्टोरी है वो एक दूसरे से रिलेटेड है, जैसे कि मैंने बताया उन थ्री वीडियोज़ में। ओके, अगर आपने एक भी वीडियो मिस की है तो आप पूरी स्टोरी को नहीं समझ पाएंगे, इसलिए आप जाकर एक एक वीडियो देखिए, तभी आप फोर्थ वीडियो भी समझ पाएंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे बिलो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कि हाँ कि क्या आपको प्रॉब्लम्स है, मैं उसका जल्दी से जल्दी आंसर देने की कोशिश करूँगा। ओके गाइस, तो जैसे कि हमारी स्टोरी चल रही थी थर्ड चैप्टर तक कि हमने प्लांट उगाना, मतलब जो वीट बार्ले उगाना शुरू कर दिया था, ठीक है, और रहना अच्छे से शुरू कर दिया था, ट्राइब्स बन गई थी हमारी। उसके आगे की स्टोरी कंटिन्यू करेंगे। तो जो हमारा फोर्थ चैप्टर है वो है in the earliest cities. In the earliest city में मतलब पहले के शहर। जो पहला शहर था वो था हड़प्पा, ठीक है। अब वो हड़प्पा मिला कैसे? जब हम पंजाब में railway लाइन की खुदाई कर रहे, सॉरी पाकिस्तान में, पाकिस्तान में जो पंजाब है वहाँ पर हम railway लाइन बिछा रहे थे, तो अचानक से हमें वो पहली सिटी मिल गई, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया था कि railway लाइन की खुदाई करते समय हमें पहली सिटी मिल गई थी अपनी, और वो आज से चार हज़ार सात सौ साल पहले मिली थी, मतलब two thousand seven hundred B C। मैंने ए डी बी सी आपका फर्स्ट वीडियो में क्लियर किया था, ठीक है, मतलब कि दो हज़ार साल हो गए आज से जीसस क्रिस्ट को, ठीक है, तो दो हज़ार साल माइनस कर लो तो दो हज़ार सात सौ बी सी, ठीक है। तो वो फर्स्ट सिटी जो थी वो डेवलप्ड हुई थी इन द पाकिस्तान पंजाब, ठीक है, उसे हड़प्पा सिटी बोला था हमने, ठीक। अब उसमें क्या स्पेशल था, उसमें what was special about these cities, अब उसके जो सिटीज़ थी उनमें क्या स्पेशल था, ठीक है। सबसे बड़ी बात तो पहले था कि वो एक प्लान्ड सिटी थी, हम उनको नहीं कह सकते बिकॉज जैसे जैसे हम पढ़ेंगे मैं बताऊंगा आपको कैसे, आप मैं कह रहा हूँ प्लान सिटी तो कैसे प्लान थी वो मैं बताता हूँ। देखो वो दो पार्ट में डिवाइडेड थी, पहला स्मॉलर मतलब छोटा पार्ट पर अपर पार्ट वेस्ट में था, वो स्मॉलर पार्ट था पर हायर था, मतलब ऊंचाई की तरफ था, जिसे हम सिटाडेल बोलते थे। और जो नीचे वाला पार्ट था लोअर पर बड़ा हिस्सा था वो लोअर था, जैसे कि मान लो एक ऊपर की ज़मीन हो गई और एक नीचे की ज़मीन हो गई, तो ऊपर वाला थोड़ा स्मॉलर हुआ करता था पर हायर था, मतलब ऊपर की तरफ था, इसलिए उसको सिटाडेल बोलेंगे। और नीचे वाला थोड़ा बड़ा हुआ करता था पर एक तरह से क्या था, लोअर टाउन में था, तो उसे लोअर टाउन बोलते थे, ठीक है। तो दो तरह से, दो तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया था। Very often walls of baked brick were built around each other. जैसे आज की बेक्ड ब्रिक होती है ना, ऐसे नहीं कि कच्ची ईंटें बना दी, मतलब मिट्टी की कच्ची ईंटें नहीं, उनको जैसे भट्टे में पकती है ना ईंटें, बिल्कुल वैसे ईंटें वहाँ पर लगी हुई थी जो हमें मिली है वहाँ से खुदाई के समय, ठीक है, मतलब बिल्कुल पकी हुई ईंट जो होती है उसको। और जो ईंटें लगाने का उनका सिस्टम था वो इंटरलॉकिंग पैटर्न था। इंटरलॉकिंग पैटर्न मतलब एक दूसरे को ईंट को जोड़कर जिससे कि दीवारें गिरे ना, मतलब इतना एडवांस टेक्निक उन्होंने अपना रखी थी। तो इसको आप एकदम प्लान सिटी ही बोलेंगे, आप इसको ये नहीं बोलेंगे कि उन्होंने अचानक बना ली इस चीज़ को। और एक जगह नहीं, अराउंड मतलब जो भी जितने में फैली हुई थी ना वो सिटीज़, वहाँ पर सब में बिल्कुल सेम थिंग्स थी ऐसी।
और जैसे कि देखो ये इसे कहते हैं इंटरलॉकिंग पैटर्न, जैसे कि इसमें दिखा रखा है कि एक दूसरे से ईंट को जोड़कर बताया जाता है। अब उसके बाद क्या मिला है हमें, ग्रेट बात मोहनजोदारो। वहीं पे मोहनजोदारो आपने एक मूवी भी देखी होगी, तो उसमें वो डांस करते हुए दिखाते हैं ना, मतलब एक तरह से पानी में नहाते हुए दिखाते हैं, तो वही है वो मोहन मोहनजोदारो, ठीक है। अगर आप नहीं देखे तो आप जाकर देख सकते हैं, आप बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगे इस चीज़ को। तो इन मोहनजोदारो एक जगह है, a very special tank which archaeologist called the great bath. तो उन्होंने उसको ग्रेट बाथ बोला है, ठीक है। ग्रेट बाथ इसलिए बोला है ताकि कोई की, क्योंकि उस टाइम यज्ञ यज्ञ के समय या बड़े बड़े लोग उस पर नहाते थे, तो उसको ग्रेट बाथ ऐसा बोल दिया हमने, ठीक है। This was lined with bricks coated with plaster and made with water tight with a layer of natural tar. मतलब उसमें प्लास्टर किया गया है, ब्रिक बनाई गई, ब्रिक बनाई गई है, ठीक है। और जो कोलतार होता है ना सड़कों पर लगाने वाला, उससे उसको मजबूत किया गया है ताकि उसमें पानी वानी ना भरे, ठीक है। मतलब इतना एडवांस टेक्नोलॉजी थी उस टाइम पर भी, हम सोच सकते हैं आज से चार हज़ार सात सौ साल पहले, ठीक है। There were steps leading down to it from two side, मतलब दोनों तरफ से नीचे उतरने का जीना था उसमें, ठीक है, और रूम्स थे चारों तरफ उसके। Water was probably brought in from a well and drain out of tree, ठीक है, एक तरह से नालियों के थ्रू उसको उसका वाटर यूज़ यूज़ करने के बाद निकाल दिया जाता था। मतलब इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी थी उसके टाइम पे भी, आप भी सोच सकते हैं कि हाँ ग्रेट बाथ नाम की भी कोई चीज़ थी और इतनी एडवांस थी कि हाँ आज भी अगर हम सोचें तो हम शायद थोड़ी थोड़ी मात खा जाए उस चीज़ में, ठीक है। तो कुछ इस तरह की थी ग्रेट बाथ जो आपकी दिखाई गई है, वरना आप मोहनजोदारो मूवी में देख सकते हैं कि किस तरह की ग्रेट बाथ थी, ठीक है। अब उसके बाद हमें लोथल और कालीबंगन में हमें क्या मिला है, लोथल यहाँ पर सॉरी, ठीक है, लोथल और कालीबंगन में हमें मिली है, तो may be use for sacrifices, वो किसके लिए थे, यज्ञ के लिए किया गया था, मतलब इस यज्ञ के लिए हमें मिले हैं। फायर अल्टर्स, फायर अल्टर्स होते हैं, मतलब जैसे कि यज्ञ के लिए वो नहीं होता चारों तरफ मतलब चारों तरफ बना हुआ था, कुंड सा बना हुआ था, उन्हें बोलते हैं फायर अल्टर्स, ठीक है। तो सब और कुछ स्टोर हाउसेस मिले हैं हमें लोथल और कालीबंगन में, ठीक है। उसके बाद हमें हाउसेज, ड्रेन्स एंड स्ट्रीट वहाँ की कैसी थी, हड़प्पन सिटीज़ की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो हाउसेज जो थे वो कैसे थे, वन और टू स्टोरी बने हुए थे हाउस, और उसमें with rooms build around a courtyard, और एक आंगन बना रखा था, उसके चारों तरफ रूम थे। मतलब जो टेक्नोलॉजी थी ना, आपने देखी होगी, बीच में आंगन होता है और चारों तरफ रूम्स होते हैं, इस तरह का उनका थोड़ा सिस्टम था। और जो हाउसेज थे वो उनके जो बाथिंग एरिया था वो सेपरेट था, एक कुआँ मिलता था वो भी सेपरेट था, ठीक है। और जो नालियाँ होती थी, ड्रेन्स होती थी उनके बिल्कुल 90 डिग्री, मतलब एक तरह से बिल्कुल कवर्ड ड्रेन होती थी, सॉरी कवर्ड ड्रेन होती थी, मतलब नालियाँ ढकी हुई होती थी और उनमें कुछ जेंटल स्लोप होते थे ताकि पानी बहकर चला जाए, ठीक है। और उसके बाद वेरी ऑफन जो ड्रेन्स थी वो कनेक्टेड होती थी, उनके घर की ड्रेन जो थी वो बड़ी ड्रेन से कनेक्टेड होती थी, ठीक है। देखो इस तरह से कोई ड्रेन्स होती थी हमारी, वहाँ पर ड्रेन जो थी एग्जैक्टली, और जो सड़कें थी मैं बता देता हूँ, सड़कें भी थी जो 90 डिग्री पर काटती थी एक दूसरे को, मतलब इतनी ज़्यादा प्लान सिटी आज तक शायद कोई बनी नहीं होगी, ना ही बने बन पाएगी। जैसे कि अगर हम आज के टाइम में कह देते हैं कि नोएडा का जो सेक्टर है ना, जैसे कि प्लान सिटी बना हुआ है, जैसे एक प्लान करके बनाया गया है, ऐसी वो वहाँ की जो होती है हड़प्पन सिटीज़ थी, ठीक है। तो इस तरह की नालियाँ थी जो बिल्कुल ढकी हुई रहती थी।
और ये कुछ ड्रेन्स के, जो ड्रेन्स की पिक्चर है, ठीक है। और जो drains were covered inspection hole, उसमें कुछ इंस्पेक्शन होल निकाल दिए गए थे ताकि उसको हम चेक कर सकें, कूड़ा वूड़ा फंस जाए तो हम उसको निकाल सके, ठीक है। और street plan along with drains and houses, और स्ट्रीट जो थी उसकी 90 डिग्री एंगल पर कटती थी, ठीक है, मतलब 90 डिग्री एंगल पर क्रॉस होती थी, ऐसे नहीं कि टेढ़ी मेढ़ी सड़कें बना दी जैसे कि आज हमें बहुत सारे शहरों में देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, वैसी नहीं थी, बिल्कुल नाइन्टी डिग्री एंगल पर कटती थी और हर घर के और नाली के पास से निकल निकला करती थी, ठीक है। अब उस लाइफ में सिटी मतलब लाइफ उसकी सिटी जो थी उसमें लाइफ कैसी थी वो देखनी है हमें। तो हड़प्पन सिटी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा बिजी प्लेस था, मतलब वो अपने आप को इम्प्रूव करने में लगे रहते थे हमेशा, डे बाय डे अपना अपनी सिटी को और अपने आप को इम्प्रूव करने में लगे रहते थे। ऐसा नहीं कि वो खाली बैठे थे, जैसे कि जैसे कि हमने ट्राइब्स में देखा था कि वो शाम को खाली रहते थे, ये करते थे वो करते थे, ऐसा इनमें कुछ नहीं था, ये बहुत ज़्यादा बिजी पर्सनस थे, ठीक है। और उनमें कुछ तरह के रूलर्स भी आ गए थे, रूलर्स मतलब जिनके पास ज़्यादा पैसा वैसा था, जो थोड़े समझदार थे, वो रूलर्स बन गए थे। देखो हम अगर हम ट्राइब्स से आगे बढ़े तो ट्राइब्स में अगर बहुत सारे जने मिलकर एक ट्राइब्स बनाते हैं तो वही चीज़ आगे बढ़ गई थी एक तरह से, ठीक है। और उन्होंने प्लान, रूलर्स ने ही सिटी को प्लान किया, उस, उन्होंने दूसरे लोगों को बाहर भेजा ताकि वो वहाँ से मेटल्स ला सकें, बहुत सारी चीज़ें, मतलब कुछ भी हो सकता है उसमें, गोल्ड सिल्वर कुछ भी चीज़ें मेटल्स होती थी, ठीक है। और जो बहुत ज़्यादा प्रीशियस आइटम्स थे वो खुद ही रख लिया करते थे, तो इससे ज़्यादा वो, इससे वो और अमीर पे अमीर बनते चले जाते थे और वो एक तरह से रूलर्स बन जाते थे वहाँ के, ठीक है। और कुछ पर्सन होते थे उनको स्क्राइब्स बोलते थे, वो लिखना जानते थे उस टाइम पर, ठीक है। हम कहते हैं कि कुछ जो राइटर्स जिन्हें बोलते हैं वो थे वो। तो who help prepare the seals, वो सील्स बनाया करते थे। वो किसके लिए बनाया करते थे, जैसे कि सील्स इसलिए बनाई गई हैं, देखो जैसे कि हमने यहाँ से सामान वहाँ भेजना या वहाँ से यहाँ पर लाना, तो सील्स लगती हैं उसमें, ठीक है। और बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें होती है कि ये हड़प्पन सिटी का है, ये सब चीज़ें तो बहुत ऐसा नहीं है हड़प्पन सिविलाइजेशन ही फैल रही थी, बहुत सारी सिविलाइजेशन फैल रही थी अराउंड द वर्ल्ड, चाइनीज़ भी थी, मेसोपोटामियंस भी थी, ठीक है, और बहुत सारी सिविलाइजेशन, इजिप्टियन सिविलाइजेशन थी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा फैल रही थी, ऐसा नहीं हम ये नहीं कह सकते हमारी सिविलाइजेशन ही फैल रही थी, तो इसलिए हमने सील्स वगैरह बना दी थी कि हम ये एक हमारी पहचान के लिए सील्स बनाई गई थी और उनके ऊपर लिखा जाता था। तो कौन लिखते थे, स्क्राइब्स लिखते थे। Beside they were man and women craft person making all kinds of things. जैसे कि हमने पहले चैप्टर में भी पढ़ा था कि मैन एंड वुमेन दोनों काम करते थे, क्राफ्ट, क्राफ्ट पर्सन बने हुए थे एग्जैक्टली वो सब चीज़ें बनाया करते थे और टेराकोटा टॉयज़ और बहुत सारे टॉयज़ वगैरह वो सब चीज़ें बनाते थे, तो होम में ही बनाते थे और वर्कशॉप में बनाते थे। जस्ट लाइक कि people were travelling from distant land, तो एक दूसरे इधर से उधर डिस्टेंस करना और बहुत सारे टॉयज़ बनाना, हल बनाना, ये सब चीज़ें बनाने में वो क्राफ्ट पर्सन लगे रहते थे। देखो ये कुछ जो हमारे लेफ्ट साइड में है वो, वो एक सील है। यहाँ पे जानवरों की तस्वीर इसलिए की गई क्योंकि हम बहुत शुरू से मतलब एक तरह से हंटर गैदरर हुआ करते थे। हम जैसे कि हमने first and second third chapter में पढ़ा है हंटर गैदरर थे, तो इसलिए हमने हम जानवरों की जो इंपॉर्टेंस थी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, तो इसलिए हमने उनको, उनको ही सील पर रखा है था, ठीक है। और जो राइट में है वो टेराकोटा टॉयज़ को जो बच्चों के लिए खेलने के लिए काम आते थे, ठीक है।
अब उसके बाद है new crafts in the city. अब उस सिटी में कुछ न्यू क्राफ्ट्स आए, कैसे क्राफ्ट्स आए, वहाँ पर ब्रॉन्ज का यूज़ होने लगे, कॉपर का यूज़ होने लगे। तो एक ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था कि आठ हज़ार साल पहले, आठ हज़ार आठ हज़ार से चार हज़ार, छः हज़ार या चार हज़ार साल तक था आपका नियोलिथिक पीरियड, और उसके बाद चारकोलिथिक पीरियड आएगा। तो चारकोलिथिक पीरियड का पार्ट है ब्रॉन्ज, कॉपर, ये सब चीज़ें चारकोलिथिक पार्ट की है, ठीक है। अगर जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है वो इस चीज़ को समझे, बाकी जो आप सिक्स क्लास के सेवन क्लास के बच्चे हैं वो आप इस चीज़ को नॉर्मली समझे कि हाँ जैसे हमारा चल रहा था। ओके, तो जो बहुत सारी चीज़ें थी वो किससे बनती थी, शेल से, मेटल से, स्टोन से, कॉपर से, ब्रॉन्ज से, गोल्ड से, सिल्वर से। कॉपर, कॉपर और ब्रॉन्ज होता है वो यू किस टूल्स बनाने में, वेपन्स बनाने में, गहने बनाने में और वेसल्स बनाने में यूज़ होता है, ऑर्नामेंट्स बनाने में, ठीक है। गोल्ड एंड सिल्वर, सॉरी यहाँ पर जो डी है वो एस एच, सॉरी ठीक है, ये लिटिल मिस्टेक हो गई है, were use to make ornaments and vessels. Perhaps that most striking find are those of beads, wheat and blades, ठीक है। उस और जो सबसे अच्छी फाइंड थी वो थी मालाएँ बना, मालाएँ वेट, मतलब जैसे आज बाट होता है ना हमारा नाप तोल मतलब तोलने का, तो बाट होता है वो एक तरह, उस तरह से वहाँ पे स्टोन वेट बनते बना, बना करते थे और स्टोन के कुछ ब्लेड बना करते थे ताकि थोड़ा सा लड़ाई वड़ाई में काम आ जाए। लड़ाई वड़ाई किसके ऊपर होती थी आप सोच सकते हैं क्या इस बात को? हाँ, लड़ाई वड़ाई देखो आज भी उसी चीज़ पर होती है कि कौन ज़्यादा लैंड एक्वायर करेगा, कौन ज़्यादा किसके पास ज़्यादा पैसा होगा, तो उस टाइम पर भी वही लड़ाई आती है कि किस, किसके पास ज़्यादा सोना वगैरह होगा, कौन ज़्यादा लैंड एक्वायर करेगा, उसी के ऊपर लड़ाई वड़ाई थी, ठीक है। ज़्यादा सोचिए इस बारे में। अब वेट कैसे थे, तो एक चर्ट जो होता है, एक चर्ट एक मटेरियल होता है, उसके बनते थे use of weight precious stones, और जो प्रीशियस स्टोन को मापने के लिए बना था, उन, उनको मेजर करने के लिए बना करते थे वेट, ठीक है। अब बीट जो थी मालाएँ, वो एक कैर्नियल की बन, कैर्नियल स्टोन की बनती थी, ब्यूटीफुल रेड स्टोन होता है, ठीक है, उसको पॉलिश करके तराश के एकदम बनाया जाता था। तो stone was cut, shape, polish and finally a hole was bored, ठीक है, मतलब उसके बीच में एक होल कर दिया जाता था ताकि माला पहनाया जाए तो माला बन जाए एक तरह के, आप समझ सकते हैं। मतलब एक स्टोन को क्या किया, पॉलिश किया, काटा, फाइन, फाइन कट एज दिया, उसको बीच में होल कर दिया, तो क्या बन गई, एक तरह माला बन गई, ठीक है। स्टोन ब्लेड्स बनते थे और एम्ब्रॉयड और कुछ क्लॉथ्स बनते थे। जैसे लाइक कि देखो इस ये कुछ ऐसे वेट्स थे जो वेट बना करते थे हमारे, ठीक है। और जो हमारे लेफ्ट साइड में है वो कुछ वही रेड स्टोन है, माला है जो बनाई करते थे, और राइट साइड में हमारे कुछ जो हमारे स्टोन ब्लेड्स थे। ओके, तो हमने समझा कि इस तरह से और, और कुछ कपड़े भी बना करते थे एम्ब्रॉयडरी में। हमने देखा कि एक पिक्चर है आपकी बुक में वो क्लोथ्स वाली, ठीक है, वो मुझे कहीं मिली नहीं, दैट्स वाई मैंने लगाई नहीं है, वो आप देख सकते हैं उस चीज़ को भी। तो Harappan also made seals out of stones, और वो क्या करते थे, सील बनाते थे स्टोन्स की, जैसे कि हमने पढ़ा है generally rectangular uses have an animal carved, और किस तरह से बनाते थे, मतलब एनिमल बनाते थे उनके ऊपर। मैंने जैसे कि बताया एनिमल की इंपॉर्टेंस शुरू से हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा रही है, इसलिए उनको एनिमल को वो गाड़ते थे एक तरह से, एनिमल को पिक्चर बनाते थे उस पर, इसलिए ठीक है, एक तरह से उनको रिस्पेक्ट दिया करते थे एनिमल्स को। The Harappans also made pots with beautiful black design, और कुछ पॉट्स बनाया करते थे। Cotton was probably grown in Mehrgarh around seven thousand years ago, मतलब फाइव थाउजेंड बी सी में हमने पढ़ लिया, पिछली बार मेहरगढ़ पढ़ा था हमने, तो फाइव थाउजेंड बी सी में कॉटन आ गई थी वहाँ पर, ठीक है। तो हमें कहाँ पर मिली थी वो कॉटन जो मिली थी हमें किस, किसी सिल्वर वास में मिली थी, कॉपर के साथ जड़ी हुई, तो हम मोहनजोदारो में, तो वो हमने देख ली थी कि कॉटन भी हो गई थी यहाँ पर। और spindle whorls made of terracotta and faience were use to spin thread, ठीक है, इस तरह से कुछ और चीज़ें हमें मिली हैं।
अब फेंस क्या होता है, इसे आर्टिफिशियली प्रोड्यूस होता है। फेंस जो होता है, gum was use to shape sand and powered quartz into object then glance, give shiny glassy surface. एक तरह से सरफेस देता है वो blue and sea, blue and sea green जैसा होता है, जैसे कि प-, और जो वर्क होता है उसका स्पेशलाइज होता है, मतलब स्pe-, जो स्पेशलिस्ट होते थे ना इसमें वही वर्क कर पाते थे, बाकी नहीं कर पाते थे इसमें, ठीक है। और उसके बाद होता है अब हम रॉ मटेरियल सर्च करने कहाँ कहाँ पर जाते थे। अब देखो रॉ मटेरियल हमें ऐसा तो होगा नहीं कि हम जहाँ पर रह रहे हैं वो सारा रॉ मटेरियल वहाँ, वहाँ से मिल जाए, ठीक है। तो raw material are substances that are इधर फाउंड नेचुरली, या तो नेचुरली फाउंड मिलते थे या हमें किसी से लाने पड़ते थे, या हर्डर से, फार्मर हर्डर से लाने पड़ते थे। तो कुछ जो अवेलेबिलिटी थी वो लोकली ही थी हमारी, जस्ट लाइक कि जो कॉपर था वो हमें राजस्थान और ओमान से मिल जाया करता था, टिन जो था अफगानिस्तान ईरान से मिल जाया करता था, गोल्ड कर्नाटका से, और जो प्रीसियस स्टोन से वो गुजरात ईरान और अफगानिस्तान से मिल जाया करते थे हमें, ठीक है। तो हमने रॉ मटेरियल देखा यहाँ पर। अब food for people in the cities. अब देखो आप सोच सकते हैं कि एक बड़ी सिटी थी जिसे हमने सिटाडेल बोला, एक लोअर सिटी थी जिसे हमने लोअर टाउन बोला। अब आप खुद सोचिए कौन उगाएगा खाना, लोअर टाउन वाले जो फार्मर्स थे, देखो बड़ी सिटी में बहुत अमीर पर्सन रहा करते थे जिनके पास, अ, ऑर्नामेंट सोना वोना सब चीज़ें रहती थी, और लोअर टाउन में फार्मर्स वगैरह रहते थे, तो वही उगाएंगे और उनको भी प्रोवाइड करेंगे। तो people lived in the cities, other living in the countryside grow crops and rear animals. ऐसा नहीं था सिटाडेल में, सिटाडेल में भी कुछ फार्मर्स थे, ऐसा नहीं है, ठीक है। These farmers and herders supplied food to craft person, scribes and rulers in the cities, और वही सबको प्रोवाइड कराते थे इसमें। तो क्या क्या करवाते थे वो, wheat, barley, pulses, peas, rice, sesame, linseed, mustard. अब आप सोचिए कि उस टाइम में आज से चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार साल पहले, पाँच हज़ार साल पहले इतना सब हमने उगाना शुरू कर दिया था, तो आप सोच सकते हैं कि हम कितना आगे थे। मतलब जो हड़प्पन सिटी थी वो उसकी सोच, उसकी वो शायद अगर हम आज भी डेवलप करना चाहें तो शायद आज भी ना हो इतनी अच्छी सोच, ठीक है। तो a new tool the plough, कुल्हाड़ी जो थी मतलब हल जो था वो भी हो गया था एक तरह से। उसके कुछ हमें वो, उसके हमें फॉसिल्स नहीं मिला एग्जैक्टली, वो हमें मिला नहीं है, पर हमें कैसे पता चला कि प्लफ था, एक टॉय प्लफ मिला है। इससे हमें पता चल गया था क्योंकि हमने उस, उस टाइम ही हल की भी, हल का भी एक तरह से आविष्कार कर लिया था जो लकड़ी का होता, हमें टॉय फ्लफ मिला है, रियल फ्लफ नहीं मिला है हमें, ठीक है। Uh, some form of irrigation में हैव बीन यूज, तो एक तरह से उससे हमें पता चलता है कि इरीगेशन हमारी वहाँ पर ज़रूर थी। और जो हम the Harappans reared cattle, sheep, goat and buffalo, जो, जो रियर्ड करते थे एक तरह से चराते थे, वो किसको चराते थे, कैटल को, शीप को, गोट को, बफेलो को। अब देखो गाइस, एक सबसे मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे पानी का जो सोर्सेज थे वो पूरे साल नहीं थे, इसलिए कभी-कभी उनको दूर तक चलाने जाना पड़ता था। इन, इन, जो मतलब जो चरा, चराते थे इनको तो दूर तक चराने जाना पड़ता था, कभी-कभी जैसे सूखा पड़ जाता था तो घास की कमी हो जाती थी, दैट्स वाई, ठीक है। तो also collected fruit like ber, caught fishes, hunted wild animals like antelope, ठीक है। तो एक तरह से हिरन का टाइप होता है थोड़ा एंटीलोप, ठीक है, फिश फिशेस को करते थे और बेर खाते थे, ठीक है। तो हमने समझा उनकी सिटीज़ में क्या क्या चल रहा था एग्जैक्टली। मैं आज भी बता रहा हूँ कि आप इसको कहानी की तरह समझेंगे तो बहुत ज़्यादा जल्दी समझ में आएगी, अगर आप इसको सीरियसली लेंगे तो एग्जैक्टली मैं समझने वाला हूँ कि आप history में आज पढ़ेंगे और कल को भूल जाने वाले हैं। तो कहानी की तरह पढ़ें और इंटरेस्टिंग बनाएं इस चीज़ को, मेरा भी वही मोटिव है आपको समझाने का, ठीक है। तो उसके बाद कुछ जो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं उनको देखते हैं एक बार पहले, ठीक है, यहाँ पर देखते हैं। तो हड़प्पन सिटी जो आपने देख सकते हैं ऊपर बिल्कुल नॉर्थ में हड़प्पन सिटी जो थी मोहनजोदड़ो येरी, और आपका धोलावीरा नीचे, लोथल भी नीचे, ठीक है। तो धोलावीरा और नॉर्थ लोथल के बारे में बात करेंगे, कल कालीबंगन हो रहा ऊपर ये हड़प्पा के बिल्कुल नीचे, ठीक है।
तो यहाँ पर हम धोलावीरा के बारे, बारे में बात करते हैं पहले। तो क्या था, located on Khedar Bet in Rann of Kutch. तो गुजरात में है एग्जैक्टली, जो प्रेजेंट में गुजरात में है, दोनों ही गुजरात में है एग्जैक्टली, धोलावीरा भी और लोथल भी। तो रन ऑफ कच्छ में आता है धोलावीरा आपका, वहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्रेश वाटर रहता है। आज भी अगर आप जाकर देखो तो सबसे ज़्यादा अच्छा नज़ारा होता है गुजरात के रन ऑफ कच्छ का, ठीक है। तो फ्रेश वाटर और फर्टाइल सॉइल है वहाँ की। Dholavira was divide into three part, three part में डिवाइडेड था ये, और each part is surrounded with massive stone walls. एक तरह से वॉल्स बना दी जाती थी बहुत बड़ी बड़ी, और एंट्रेंस थ्रू गेट, मतलब बहुत बड़े एंट्रेंस गेट थे उनमें जाने के लिए। अब सोच सकते हैं एक साम्राज्य जैसा हो गया था बिल्कुल, मतलब बहुत बड़ा साम्राज्य होता है ना, उसका एक एंट्रेंस गेट होता है उस तरह सा बिल्कुल। और there was a large open area and settlement with public ceremonies could be held. और एक ओपन एरिया खाली छोड़ देता उनको शादी ब्याह के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए, सेरेमनी वगैरह के लिए वो सब चीज़ें खाली छोड़ देता। उसके बाद large letter of Harappan script that were carved out of white stone. और कुछ ज़्यादा बहुत ज़्यादा हमें स्क्रिप्ट मिली है। देखो हमें समझ में कब आया जब ये स्क्रिप्ट मिली है सारी चीज़ें, हम ऐसे नहीं समझ पाते। हम देखो आर्कियोलॉजिस्ट भी कोई भगवान नहीं होती है, फिर कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि वो उन सब सब चीज़ें समझ जाए। तो स्क्रिप्ट मिलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसलिए स्क्रिप्ट मिली वो बहुत ज़्यादा यूनिक है, जिससे हम समझ पाएँ कि हड़प्पन वाले सोचते कैसे थे, करते क्या थे, ठीक है। आप समझ रहे हैं ना उस चीज़ को। अब नेक्स्ट चलते हैं लोथल की तरफ। तो ये भी गुजरात में ही है, यहाँ पर ये साबरमती रिवर के पास होता है, tribute at the bank of a tributary of Sabarmati, ठीक है। साबरमती बहुत ज़्यादा फेमस रिवर है जो इस टाइम अहमदाबाद में है, ठीक है, प्रेजेंट अहमदाबाद, ठीक है। तो close to the Gulf of Khambhat और situated near areas with raw material such as semi precious stones were easily available. तो सेमी प्रीशियस स्टोन्स वहाँ पर बहुत ज़्यादा मिल जाया करते थे। Main important centre of making objects out of stone, shell and metal, और बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स मिल जाया करते थे। There was also store houses also, वहाँ पर स्टोर हाउसेज भी मिलते थे, और seals and sealing found in these store houses. अब देखो जैसे कि डॉकयार्ड था, वहाँ पर एक डॉकयार्ड था साबरमती के रिवर पर, जैसे कि डॉक डॉकयार्ड में दिखाता हूँ आपको, ये डॉकयार्ड था, ठीक है। तो डॉकयार्ड जो था, अब हम क्या करते थे इस पर, तो सील का यूज़ क्यों होगा, देखो जहाज़ों से इधर से उधर सामान जाएगा, ठीक है, तो हम उस पर सील लगी रहेगी ना। यहाँ पर ये बताया जाएगा कि हड़प्पन सिटी का या फिर इंडिया का है, रिप्रेजेंट इंडिया को कर रहा है एग्जैक्टली, मतलब इंडिया के कॉन्टिनेंट को, सब कॉन्टिनेंट को वो कर रहा है, ठीक है। तो हमें समझ में आएगा कि हाँ ये हड़प्पन सिटी की एक, एक प्रीशियस सील है, ठीक है। तो वो हमारा एक तरह से हमारा आइटम, हमारा वो वो करेगा एक तरह से, आप समझ रहे हो, मतलब एक सील का क्या काम था उस टाइम पर। तो जैसे कि आज भी देख लो कि आप जहाज़ से कुछ सामान वामान मंगाते तो उस पर एक स्टैम्प लगता है, ठीक है, डॉकयार्ड जो वहाँ का वो होता है वो उसको इशू करता है एक तरह से, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर थे। अब क्या हुआ, देखो history की एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है, ये history की मिस्ट्री है, ठीक है। अब क्या मिस्ट्री है वो कि जो इतनी बढ़िया इतनी प्लान सिटी बनाई गई थी ना, उसका अंत बहुत ज़्यादा ऐसा हुआ कि हमें पता ही नहीं चला क्या हुआ एग्जैक्टली उसके साथ, ठीक है। तो around three thousand nine hundred years ago in nine hundred B C, मतलब सत्ताईस सौ बी सी में वो स्टार्ट हुई थी, और उसके सत्ताईस सौ बी सी के आगे जो उन्नीस सौ बी सी आया, ठीक है, मतलब चार हज़ार सात सौ साल से और तीन हज़ार नौ सौ साल तक चली वो। उसके बाद जो पीपल ने उसको छोड़ दिया। आपने मोहनजोदड़ो मूवी देखी होगी तो उन्होंने तो एग्जैक्टली बाढ़ के हिसाब से छोड़ा था वो, पर हमें एग्जैक्टली कंप्लीट एविडेंस नहीं मिली है कि बाढ़ ही आई थी या कुछ और भी हुआ था, ठीक है। तो हमें वहाँ पर कूड़ा कचरा फैला हुआ मिला, बहुत ज़्यादा सड़कों पर कूड़ा कचरा, नालियाँ वगैरह तोड़ दी उनको, ठीक है। और जो हाउस थे वो सड़कों पर बनाए गए हुए थे, settle move towards east and south, ठीक है। और को बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि मल्टीपल थ्योरीज है, फ्लड हो सकता है, सूखा पड़ जाना, और जो वहाँ के रूलर्स थे वो उन, उन्होंने अपनी जो पावर थी वो लॉस्ट हो गई उनकी एग्जैक्टली। देखो बहुत सारे रीज़न थे, पर आज भी हम बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ हैं इस बारे में कि हड़प्पन सिविलाइजेशन के साथ हुआ क्या एग्जैक्टली। इतनी अच्छी सिविलाइजेशन इतनी ऐसे कैसे ख़राब हो गई, ठीक है। और इसका ख़राब होने का देखो गाइस एक इफेक्ट और पड़ा कि अगली जो सिविलाइजेशन थी वो गंगा के पास बची, नियर उत्तर प्रदेश वगैरह, ठीक है। जैसे कि मैं बताया, मैंने बताया था बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है वो, ठीक है, जहाँ पर हमारे वेद वगैरह लिखे गए थे। तो उत्तर प्रदेश वगैरह भी तो वो 500 बीसी में हुई थी, ठीक है। हमारी जो new cities merge about four fourteen hundred years ago, मतलब अब से फोर्टीन हंड्रेड ईयर्स अगो, मतलब नाइन, नाइन, नाइनटीन हंड्रेड में ख़त्म हो गई थी, तो फोर्टीन हंड्रेड, तो एस एट पाँच सौ बीसी हमारी नई सिटीज़ आई। अब उसके बाद उसका असर क्या पड़ा कि हम पाँच सौ बीसी में ना एक तरह से पाँच हज़ार साल पहले पहुंच गए, मतलब चरवाहे थे ना, हम चरवाहा गाय गाय भैंस चरा रहे थे, उगा रहे थे, तो वही हम पाँच सौ बीसी पे करने लगे। सोचो हमारी जो एक तरह से हड़प्पन सिविलाइजेशन थी वो इतने एकदम हाई पीक पर थी उस टाइम पर, जो हड़प्पन सिविलाइजेशन चल रही थी ना, मतलब उसके आसपास भी कोई भी सिविलाइजेशन उसका मुकाबला करने को तैयार भी नहीं थी, ठीक है, इतनी एडवांस थी हमारी हड़प्पन सिविलाइजेशन। अब हम जब उसको जो उसका अंत हुआ और उसके बाद हम गंगा के प्लेन्स के पास आए तो हमने देखा कि वहाँ पर पाँच सौ बीसी के पास हम और भी पीछे पहुँच गए, पाँच हज़ार साल पीछे पहुँच गए और हम चरवाहे बन गए दोबारा, हमारे पास हमारे पास कुछ भी नहीं था एग्जैक्टली, ठीक है। फिर हमारा जो अगला किंगडम बना था वो मगध बना था, तो आप सोच सकते हैं कि हम कितना पीछे पहुंच गए थे। उसके बाद जो आपकी बुक में लास्ट स्टोरी दे रखी है वो इजिप्ट के बारे में दे रखी है, ठीक है। इजिप्टियन सिविलाइजेशन उस टाइम चल रही थी, जैसे कि मैं बताया बहुत सारी सिविलाइजेशन चल रही थी, मेसोपोटामिया, इजिप्ट वगैरह, ठीक है। तो वहाँ पर इजिप्ट जो था वो आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में बिल्कुल नॉर्थ में आता है। तो इजिप्ट बहुत सारा ड्राई डेजर्ट है, वहाँ पर एक नाइल रिवर है जो longest river of the world है, ठीक है। आप ये बहुत ध्यान रख सकते हो, मैं आपको छोटे छोटे क्वेश्चंस कवर करवाता रहता हूँ। तो longest river of the Nile world कौन सी है? नाइल रिवर है, ठीक है, हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है। अराउंड फाइव थाउजेंड ईयर्स अगो, मतलब किंग्स रूल ओवर इजिप्ट, मतलब थ्री थ्री थाउजेंड बी सी में वहाँ पर जो किंग्स थे वो इजिप्ट पर रूल किया करते थे, अपनी आर्मी को सोना चांदी ओवरी टिम्बर प्रीशियस स्टोन्स लेने भेजा करते थे और वो कुछ पिरामिड्स बनाते थे, ठीक है। पिरामिड्स किसी पिरामिड्स किसी लिए बनाते थे? बहुत ज़्यादा महान पर्सन होते थे, जैसे कि मान लो किंग की डेथ हो गई, किंग क्वीन की डेथ हो गई, तो उसको पट्टियों में लपेट कर एक, एक कार्टून में बंद कर कर उसको क्या करते थे, ममीज़ बना दिया करते थे। तो ये जो सिविलाइजेशन थी और ये सब मम्मी बनाने ममीज़ बनाने की उनकी एक प्रथा थी वो स्टार्ट हुई थी वहाँ से। और large number of object buried along, ठीक है। तो एक तरह से फिर जो लार्ज नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट थे उसमें वो हमें मिले। तो हमने बहुत ज़्यादा देखा कि इजिप्ट इजिप्ट में भी और हमारी हड़प्पन सिविलाइजेशन में इसमें इसमें हमने देखा। बाकी जो आगे की स्टोरी है हम उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। आगे जो हमारे गंगा के प्लेन्स होंगे, वेद वगैरह आएंगे, ठीक है, और फिर राजा वगैरह आएंगे, तो इसको हम कंटिन्यू करेंगे। अब हमने क्या किया, हमने एक सिटी बना दी थी, हमने उसको पढ़ा, हड़प्पन सिविलाइजेशन हमारी जो मेन इंपॉर्टेंट सिटी है, हमने उस चीज़ को पढ़ा, ठीक है गाइस। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक शेयर एंड कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, and also subscribe the channel. And इस और जो हमारा आगे की स्टोरी है हम उसको जारी रखेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। And keep supporting, keep learning, thank you so much.